Please subscribe, press the bell icon.
Hello friends, Bunai sweater design channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके बच्चे के लिए बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन लेकर आई हूँ। ये डिज़ाइन मात्र उनतीस फंदे में बना हुआ है और चौदह सिलाई में बनकर कंप्लीट हो जाता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको दो कलर की ऊल चाहिए होगी, जिस कलर से आप एलिफेंट का डिज़ाइन बनाएँगे और जिस कलर से स्वेटर बनाना चाहते हैं। तो इस तरह से हमने इसे बनाकर कंप्लीट कर लिया है। इस डिज़ाइन को आप बॉर्डर के ऊपर भी अप्लाई कर सकते हैं या शोल्डर के आसपास अप्लाई कर सकते हैं इस डिज़ाइन को, तो वो आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स, सिलाई में मैंने इकतीस यानी थर्टी वन फंदे डाल लिए हैं। एक एक फंदा हमारा साइड में रहेगा, उनतीस फंदे में डिज़ाइन बनेगा। तो आइए सीख लेते हैं इस डिज़ाइन को फ्रेंड्स। जिस कलर से आपको डिज़ाइन बनाना है उस कलर को ऐड कर लीजिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, डिज़ाइन की राइट साइड की रो है और ये हमारी फर्स्ट रो है। तो साइड का फंदा हम उतार लेंगे, दो फंदे हम जिस कलर से बॉर्डर बनाया है उसी कलर से बुनेंगे, एक दो। अब दो फंदे हम वाइट कलर से बनाएंगे जिस कलर से आप डिज़ाइन बनाना चाहते हैं, एक दो, एक फंदा ऑरेंज कलर से, दो फंदे वाइट कलर से, एक दो। अब दो फंदे ऑरेंज कलर से, एक दो, दो फंदे फिर से वाइट कलर से, एक दो। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात फंदे हमने बीच में ऑरेंज कलर से बुन लिए हैं। आप चाहें तो इस धागे को आगे की ओर इस तरह से लेते जाएं बीच बीच में। अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, दो फंदे हम वाइट कलर से बुनेंगे, एक दो, दो फंदे ऑरेंज कलर से, एक दो, दो फंदे वाइट कलर से, एक दो, एक फंदा ऑरेंज कलर से, दो फंदे वाइट कलर से, एक दो। लास्ट के तीन फंदे हम इस तरह से बुन लेंगे, जो कि दो हमारे डिज़ाइन के हैं, एक हमारा साइड का फंदा है। तो इस तरह से तीन फंदे बुन लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी फर्स्ट रो बनकर इस तरह से कंप्लीट हो चुकी है। अब आते हैं रॉन्ग साइड की सिलाई में। रॉन्ग साइड की सिलाई देखिए, ये हमारी सेकंड सिलाई है। साइड का फंदा उतारेंगे, दो फंदे हम इस तरह से बुन लेंगे ऑरेंज कलर से। अब दो फंदे जो वाइट फंदे हैं उन्हें हम वाइट बुनेंगे, एक दो, एक फंदा ऑरेंज कलर से, दो फंदे वाइट कलर से, एक दो, एक फंदा ऑरेंज कलर से बनाएँगे। अब यहाँ पर चार फंदे हम वाइट कलर से बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, एक डिज़ाइन के फंदे बुने जा चुके हैं। अब यहाँ पर हम पाँच फंदे का गैप देंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच फंदे हमने ऑरेंज कलर से बुन लिए। चार फंदे वाइट कलर से बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार। एक फंदा ऑरेंज कलर से, दो फंदे वाइट कलर से, वन, टू, एक फंदा ऑरेंज कलर से, फिर से दो फंदे वाइट कलर से, एक, दो। लास्ट के जो तीन फंदे हैं उन्हें हम ऑरेंज कलर से बनाकर रॉन्ग साइड की सिलाई को कंप्लीट कर चुके हैं फ्रेंड्स। अब आते हैं राइट साइड की तीसरी सिलाई में। राइट साइड की तीसरी सिलाई देखिए फ्रेंड्स, साइड का फंदा उतार लेंगे, एक फंदा ऑरेंज बुनेंगे। अब यहाँ पर छह फंदे हम वाइट कलर से बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। एक फंदा ऑरेंज कलर से, दो फंदे वाइट कलर से, एक, दो। एक फंदा ऑरेंज कलर से, एक फंदा वाइट कलर से, दो फंदे ऑरेंज कलर से, एक, दो, एक फंदा वाइट कलर से, एक। अब यहाँ पर फिर से दो फंदे। अब यहाँ से ये वाले फंदे हम रिपीट करेंगे, ये हमारा सेंटर का फंदा हो जाएगा, बीच का फंदा, दो फंदे हम रिपीट करेंगे। यहाँ पर ये वाले जो फंदे हैं वो यहाँ पर हमने बुन लिए हैं। दो फंदे ऑरेंज कलर से, एक फंदा वाइट कलर से, एक फंदा ऑरेंज कलर से, दो फंदे वाइट कलर से, एक फंदा ऑरेंज कलर से, इस तरह से। अब यहाँ पर छह फंदे हम वाइट कलर से बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। लास्ट के दो बचे हुए फंदे हम ऑरेंज कलर से बुनेंगे, एक और ये दो। ये हमारी तीसरी सिलाई बनकर कंप्लीट हो चुकी है फ्रेंड्स। अब आते हैं रॉन्ग साइड की फोर रो में फ्रेंड्स। साइड का फंदा उतार लेंगे, एक फंदा ऑरेंज कलर से बुनेंगे, ये धागा हम आगे की ओर ले लेंगे। छः फंदे वाइट कलर से, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, एक फंदा ऑरेंज कलर से, दो फंदे वाइट कलर से, एक, दो। अब यहाँ पर तीन फंदे ऑरेंज कलर से बनाएँगे, एक, दो, तीन। तीन फंदे वाइट कलर से बनाएँगे, एक, दो, तीन। फिर से वही रिपीट करेंगे, तीन फंदे ऑरेंज कलर से, दो फंदे वाइट कलर से, एक, दो। अब यहाँ पर एक फंदा ऑरेंज कलर से बनाएँगे और छह फंदे वाइट कलर से, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। लास्ट के दो फंदे हम ऑरेंज कलर से बुनकर फोर रो को कंप्लीट कर लिए हैं फ्रेंड्स। अब आते हैं राइट साइड की फिफ्थ रो में। कि फ्रेंड्स साइड का फंदा उतार लेंगे, एक फंदा ऑरेंज कलर से बुन लेंगे इस तरह से। अब पांच फंदे वाइट कलर से बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। एक फंदा ऑरेंज कलर से, तीन फंदे वाइट कलर से, एक, दो, तीन। दो फंदे ऑरेंज कलर से, एक, दो। अब बीच में हम पांच फंदे वाइट बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर से दो फंदे ऑरेंज बुनेंगे। इस तरह से हमने दो फंदे ऑरेंज बुन लिए। अब यहाँ पर तीन फंदे वाइट कलर से, एक, दो, तीन। एक फंदा ऑरेंज कलर से, पांच फंदे वाइट कलर से, एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये फंदा हम इस तरह से बुन लेंगे। लास्ट के दो फंदे ऑरेंज कलर से, और ये हमारी फिफ्थ रो बनकर कंप्लीट हो चुकी है। अब आते हैं रॉन्ग साइड की सिक्स रो में। साइड का फंदा उतार लेंगे, पांच फंदे वाइट कलर से बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। एक फंदा ऑरेंज कलर से, चार फंदे वाइट कलर से, एक, दो, तीन, चार। अब यहाँ पर दो फंदे हम इस तरह से ऑरेंज बुनेंगे। अब यहाँ पांच फंदे वाइट बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। दो फंदे ऑरेंज कलर से, एक, दो, चार फंदे वाइट कलर से, एक, दो, तीन, चार। अब एक फंदा यहाँ पर हम ऑरेंज कलर से बुनेंगे, पांच फंदे वाइट कलर से, एक, दो, तीन, चार, पाँच। लास्ट का फंदा हम इस तरह से बुनकर इस रो को कंप्लीट कर लिए हैं। अब आते हैं सेवन सिलाई में। देखिए फ्रेंड्स, सिक्स रो हमारी बनकर इस तरह से कंप्लीट हो चुकी हैं और इस तरह से हमारा डिज़ाइन बनना शुरू हो चुका है। राइट साइड की सेवन रो देखिए फ्रेंड्स, साइड का फंदा उतार लेंगे। अब यहाँ पर एक फंदा ये हम इस तरह से बना लेंगे, चार फंदे, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे हमने वाइट कलर से बना लिए हैं। अब एक फंदा हम इस तरह से ऑरेंज बनाएंगे, पांच फंदे वाइट कलर से, एक, दो, तीन, चार, पाँच, दो फंदे ऑरेंज कलर से, एक, दो, एक फंदा इस तरह से वाइट बनाएंगे, एक फंदा ऑरेंज बनाएंगे, एक फंदा वाइट बनाएंगे, दो फंदे ऑरेंज बनाएंगे, एक, दो, पांच फंदे वाइट बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, एक फंदा ऑरेंज बनाएंगे। इस तरह से एक फंदा हमने ऑरेंज बना लिया, चार फंदे वाइट बनेंगे, एक, दो, तीन, चार, लास्ट के दो फंदे ऑरेंज बन जाएंगे। और ये सेवन सिलाई हमारी बनकर कंप्लीट हो चुकी है फ्रेंड्स। और इस सिलाई से हमारी आधा डिज़ाइन बनकर कंप्लीट हो चुका है, आप इस तरह से देख सकते हैं। अब आते हैं रॉन्ग साइड की एर्थ रो में। साइड का फंदा उतार लेंगे, एक फंदा हम इस तरह से बुन लेंगे। अब यहाँ पर तीन फंदे हम वाइट कलर से बुनेंगे, एक, दो, तीन, एक फंदा ऑरेंज कलर से बुन लेंगे। सात फंदे अब यहाँ पर वाइट कलर से बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार। इस धागे को हम आगे की ओर ले लेंगे। जब ज़्यादा फंदे बुनने हों तो फ्रेंड्स इस धागे को आगे ले लीजिएगा। पाँच, छः, सात, सात फंदे हमारे यहाँ पर वाइट कलर से आए हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। अब यहाँ पर देखिए पांच फंदे ऑरेंज कलर से आएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, एक फंदा सॉरी, सात फंदे यहाँ पर वाइट कलर से आएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। इस धागे को आगे की ओर ले लेंगे। छ, सात। एक फंदा ऑरेंज कलर से, तीन फंदे वाइट कलर से, एक, दो, तीन, लास्ट के दो फंदे इस तरह से ऑरेंज कलर से बनाकर एयर थ्रो को हमने कंप्लीट कर लिया है। अब आते हैं राइट साइड की नाइन रो में। साइड का फंदा उतार के दो फंदे ऑरेंज बुनेंगे, एक, दो, एक फंदा वाइट कलर से, दो फंदे ऑरेंज कलर से, एक, दो, एक फंदा वाइट कलर से, एक फंदा ऑरेंज कलर से, दो फंदे वाइट कलर से, एक, दो, एक फंदा ऑरेंज कलर से, एक फंदा वाइट कलर से, एक फंदा ऑरेंज कलर से, एक फंदा वाइट कलर से। अब तीन फंदे यहाँ पर हम ऑरेंज बुनेंगे, एक, दो, तीन। ये बीच के फंदे हैं, इन फंदों को हमें यहाँ पर रिपीट करना है। तो ये पहले हम वाइट कलर के फंदे को बुनेंगे, एक फंदा वाइट कलर से, एक फंदा ऑरेंज कलर से, फिर से एक फंदा वाइट कलर से, एक फंदा ऑरेंज कलर से। अब दो फंदे यहाँ पर वाइट कलर से बनेंगे, एक, दो, एक फंदा ऑरेंज, एक फंदा वाइट, दो फंदे ऑरेंज बनेंगे, एक, दो, एक फंदा वाइट। अब यहाँ पर दो फंदे ऑरेंज, एक, दो और ये लास्ट का फंदा तीन। लास्ट के तीन फंदे हमने ऑरेंज बना लिए हैं। तो इस तरह से हमारी नाइन रो बनकर कंप्लीट हो चुकी है फ्रेंड्स। अब आते हैं रॉन्ग साइड की टेन रो में। टेन रो को ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि इलेवन, ट्वेल्व और थर्टीन रो इसी तरह से बनेंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, साइड का फंदा उतारेंगे, दो फंदे ऑरेंज बनाएँगे, एक, दो, एक फंदा वाइट बनाएँगे, दो फंदे ऑरेंज बनाएँगे, एक, दो। अब यहाँ पर छह फंदे वाइट कलर से, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। एक फंदा ऑरेंज कलर से, एक फंदा वाइट कलर से, तीन फंदे ऑरेंज कलर से, एक, दो, तीन।
एक फंदा वाइट कलर से, एक फंदा ऑरेंज कलर से, छः फंदे वाइट कलर से बनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सॉरी छः। अब दो फंदे ऑरेंज, एक, दो, एक फंदा वाइट, लास्ट के तीन फंदे ऑरेंज, एक, दो, तीन। ये टेन रो हमारी बनकर कंप्लीट हो चुकी है फ्रेंड्स। और इसी तरह से आपको इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन रो बनानी है। अब देखिए फ्रेंड्स, राइट साइड की इलेवन रो को जो फंदे ऑरेंज हैं उन्हें हम ऑरेंज बनाएंगे, जो फंदे वाइट हैं उन्हें वाइट बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। सेम टेन रो को हमें रिपीट करना है, तो जो फंदे जिस कलर के हैं उसी तरह से बनाने हैं, केवल हमें सिलाई सीधी बनानी है, यानी फंदे हमें सीधे बुन लेने हैं। फिर ट्वेल्व रो में आएंगे तो ट्वेल्व रो में हम फंदे उल्टे बुनेंगे, लेकिन फंदे जो जिस कलर का है उसी कलर से बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। थर्टीन रो को भी हम इसी तरह से राइट साइड की सीधी सिलाई होगी थर्टीन सिलाई, तो हम इसे फंदे सीधे बुनेंगे, लेकिन जो फंदे जिस कलर के हैं उसी तरह से हम बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं। तो इलेवन, ट्वेल्व और थर्टीन रो को हम बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने टेन रो मैंने आपको जिस तरह से बताई थी उसी तरह से इलेवन, ट्वेल्व और थर्टीन रो को बनाकर कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ पर आते हैं रॉन्ग साइड की फोर्टीन रो में। साइड का फंदा उतार लेंगे, तीन फंदे ऑरेंज बुनेंगे, एक, दो, तीन, दो फंदे वाइट बनाएंगे, एक, दो, एक फंदा ऑरेंज, चार फंदे वाइट कलर से, एक, दो, तीन, चार, एक फंदा ऑरेंज कलर से, एक फंदा वाइट कलर से। अब यहाँ पर पांच फंदे हम ऑरेंज बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, एक फंदा वाइट कलर से, एक फंदा ऑरेंज कलर से, चार फंदे वाइट कलर से, एक, दो, तीन, चार, एक फंदा ऑरेंज कलर से बनाएंगे। अब यहाँ पर दो फंदे वाइट बनाएंगे, एक, दो, लास्ट के चार फंदे ऑरेंज बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार। ये फोर्टीन रो हमारी बनकर कंप्लीट हो चुकी है और डिज़ाइन भी हमारा बनकर कंप्लीट हो चुका है फ्रेंड्स, कुछ इस तरह से। तो देखिए फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को आप रिपीट करेंगे तो कुछ इस तरह से बनकर आ जाएगा। आप जितने भी फंदे लेंगे ट्वेंटी नाइन के मल्टीपल में लेंगे। एक फंदा हमने यहाँ पर बीच के लिए रखा है, तो जिस तरह से हमने किनारी साइड में रखे हैं उसी तरह से आप बीच में भी रख सकते हैं। दो डिज़ाइन के बीच में एक फंदे का गैप होगा और इसी तरह से आप रिपीट करते हुए इस डिज़ाइन को कंप्लीट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर ये डिज़ाइन, ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हमारे बताने का तरीका आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। इस वीडियो को दोस्तों को ज़रूर शेयर करें फ्रेंड्स। इसी तरह के हम वीडियो लाते रहते हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।